हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप सब? दोस्तों, जब हम सूर्य देवता की बात करते हैं तो साक्षात प्रत्यक्ष देवता हैं पृथ्वी पर, और उनके बाद चंद्रमा ही ऐसा ग्रह है जो हमारे जीवन पर इतना गहरा प्रभाव डालता है। माना जाता है जो भी हर पूर्णिमा आती है उसमें समुद्र में जो ज्वार भाटे आते हैं वो सभी चंद्रमा ग्रह की वजह से होते हैं, जो कि मनुष्य के मन पर बहुत गहरा छाप छोड़ता है। चंद्रमा को माँ का सूचक माना गया है, मन का कारक माना गया है और अक्सर जिन लोगों में डिप्रेशन होता है या लो फील करते हैं, लो सेल्फ एस्टीम है या फिर सेल्फ कॉन्फिडेंस की कमी होती है, बात बात पर चिड़चिड़ाते हैं, अपने माँ से लड़ाई झगड़े करते हैं, उन सभी का यूजुअली माना जाता है अगर कुंडली से देखें तो चंद्रमा चंद्रमा ग्रह नीच में होता है। चंद्रमा ग्रह नीच में होने के बहुत से कारण हो सकते हैं। एक तो कुंडली दोष होता ही है, अगर राहु, केतु या शनि आपकी कुंडली में चंद्रमा के साथ बैठे हों तो चंद्रमा खराब फल देने लगता है। साथ ही साथ जिस घर में अगर आप रहते हैं उस घर में वायव्य कोण अगर दूषित होता है तो भी मनुष्य का चंद्रमा खराब हो जाता है, और घर में अगर जल का स्थान या जल की दिशा दूषित हो तो भी चंद्रमा मंदा फल देने लगता है। जो भी लोग पूर्वजों का अपमान करते हैं, उनके श्राद्ध कर्म आदि नहीं करते हैं, तो उनकी कुंडली में धीरे-धीरे चंद्रमा दूषित हो जाता है। जो लोग अपनी माता का अपमान करते हैं, उनसे बहस करते हैं, विवाद करते हैं बिना बात, वो सभी को चंद्रमा अशुभ फल देने लगता है। और अगर आपके शरीर में जल दूषित हो गया है तो भी चंद्रमा के अशुभ प्रभाव झेलने पड़ते हैं। जो लोग गृह कलह करने के आदत आदि हैं, लड़ाई झगड़े करते हैं, पारिवारिक सदस्यों को धोखा देते हैं, उन सभी के जीवन में चंद्रमा मंदा फल देने लगता है। अगर किसी मनुष्य के जीवन में चंद्रमा शुभ फल देता है तो वो मनुष्य धनवान होता है, दयालु होता है, सुख और शांति का उसके जीवन में वास होता है, भूमि और भवन का मालिक होता है चंद्रमा। दोस्तों, अगर आपके भी जीवन में चंद्रमा खराब हो गया हो, दोषपूर्ण हो गया हो, तो आपके उसकी स्थिति के बारे में आज मैं विस्तार से बताऊंगी कि आप किस प्रकार इसका उपाय कर सकते हैं। जनरली में चंद्रमा के जो बीज होते हैं, औषधि होते हैं, जल होते हैं, मोती होते हैं, दूध होता है, घोड़ा होता है, मन होता है, इन सभी पर चंद्रमा का राज माना गया है। और सबसे आसान चीज़ क्या है? दूध। हमारे जीवन में, हमारे आसपास दूध का हम कितना दिन भर में यूज़ करते ही करते हैं। सबसे पहले छोटे बच्चे को सुबह सुबह उठ के दूध दिया जाता है और हम खुद भी दूध की चाय पीते हैं। और दूध हर समय हमारे घर पे सबसे आसानी से उपलब्ध होता है और ये बहुत सारी समस्याओं का हमारे जीवन से समाधान भी करता है, क्योंकि ज्योतिष में हम चंद्रमा का कारक दूध को मानते हैं। इसमें चीनी या मीठा मिला दें अगर दूध में तो ये मंगल के उपाय हो जाते हैं। हल्दी या केसर मिलाकर आप गुरु के उपाय कर सकते हैं। सांप को यदि दूध पिलाते हैं तो राहु का उपाय होता है।
और अगर भगवान शिव को आप दूध चढ़ा देते हैं तो माना जाता है भोलेनाथ हमारे जीवन के सभी ग्रह दोषों से हमें मुक्ति दिला देते हैं। समस्त ग्रह दोष टल जाते हैं और ऐसे में ये दूध के उपाय हमारे जीवन में बहुत बहुत काम आते हैं। कहा जाता है कि शिवलिंग पर अगर आप दूध अर्पित करते हैं तो सभी ग्रहों की समस्या दूर होती है, खासकर सोमवार के दिन भगवान शिव को समर्पित होता है और भगवान शिव के जटा पर चंद्रमा सुशोभित होता है। और इसलिए अगर आपकी कुंडली में चंद्रमा ग्रह अशुभ प्रभाव डाल रहा है तो सोमवार के दिन सुबह सुबह उठकर आपको एक उपाय करना चाहिए। ध्यान रखें, सूर्योदय के दो घंटे के अंदर अंदर ये उपाय आपको करना चाहिए और सुबह उठकर स्नान कर लें और स्नान करने के बाद किसी शिवालय में जा कर के शिवलिंग पर अगर आप कच्चा दूध अर्पित करते हैं, सात सोमवार आपको ये उपाय करना है, इस बात का ध्यान रखें। और दूध मिश्रित जल अगर शिवलिंग पर चढ़ाते हुए आप चढ़ाने के बाद रुद्राक्ष की माला से वहीं बैठकर ओम सोमेश्वराय नमः, ओम सोमेश्वराय नमः इस मंत्र का 108 बार जप करते हैं तो ना सिर्फ इससे अशुभ ग्रहों की पीड़ा दूर होती है, बल्कि अगर आपकी कोई मनोकामना मन में है बाकी पड़ी है तो वो भी पूर्ण ज़रूर होती है। दोस्तों, सोमवार के दिन आप चंद्रमा को, आपको मैं हमेशा कहती हूँ कि अर्घ दीजिए, पूर्णिमा के दिन अर्घ दीजिए चंद्रमा को, सोमवार के दिन अर्घ दीजिए और दूध मिलाकर चंद्रमा को थोड़ा सा अर्घ देना चाहिए। इससे आपका घर हो, व्यवसाय हो, सभी में उन्नति आपको मिलती है। आप प्रार्थना करें कि हे चंद्रदेव, मेरे जीवन में जो भी बाधाएं आ रही है या कष्ट आ रहे हैं या जो भी मैं लो फील करता हूँ, खासकर जो लोग इंटरव्यूज़ क्लियर नहीं कर पाते, अगर आप जॉब के लिए जाते हैं, इंटरव्यू में आपकी पर्सनालिटी को लेके, आपके आत्मविश्वास को लेकर के आप हमेशा फेलियर हो जाते हैं, कोई भी कुछ पूछता है आप घबरा जाते हैं, या फिर आप व्यवसाय में आप किसी से डील करने जाते हैं, आपके अंदर कॉन्फिडेंस नहीं रहता, आप बात करने में गड़बड़ हो जाते हैं और फिर बाद में आप जब फेलियर्स होते हैं तो आपके मन में बुरे बुरे ख्याल आते हैं, आप सोचते हैं कि चलो मैं कुछ कर लेता हूँ, किसी भी एक्सट्रीम तक आप जा सकते हैं। कई स्त्रियाँ, स्त्रियों में खासकर चंद्रमा बहुत डाउन बताया जाता है, तो स्त्रियों को हमेशा चंद्रमा को अर्घ ज़रूर देना चाहिए। और ध्यान रखें कि आप जब चंद्रमा को अर्घ देते हैं तो प्रार्थना करें कि हे चंद्रदेव, मेरे मन को स्ट्रॉन्ग करें। इससे आपके अंदर जो बुरे ख्याल, खासकर जब पति या बच्चे काम पे जाते हैं तो स्त्रियों के अंदर बुरे बुरे ख्याल आते हैं, वो इससे दूर हो जाते हैं। जो लोग भी नौकरी या व्यवसाय में आने वाली दिक्कतों को दूर करना चाहते हैं, सफलता पाना चाहते हैं, उनको शिव मंदिर में जल में दूध मिलाकर शिवलिंग पर ज़रूर अर्पित करना चाहिए। आप चाहें तो आप अगर वहाँ नहीं कर सके तो पीपल के वृक्ष पर भी कर सकते हैं, क्योंकि पीपल के वृक्ष पर भी सभी देवी देवताओं पितृ का वास माना गया है। और अगर थोड़े से दूध में आप आधी कटोरी ले लें और उसमें थोड़ी सी चीनी, एक बूंद घी मिला करके आप पीपल के वृक्ष में चढ़ाते हैं और वहाँ बैठ करके ओम सोमेश्वराय नमः, ओम सोमेश्वराय नमः, ओम सोमेश्वराय नमः इस मंत्र का जप करते हैं तो माना जाता है कि लक्ष्मी माता की विशेष कृपा आप पर बनी रहती है। आपके जीवन में धन हो, संपत्ति हो, ऐश्वर्य हो, ये सभी का सुख प्राप्त होता है और माता लक्ष्मी आपके घर पे स्थायी रूप से निवास करती हैं। अखंड लक्ष्मी के आवाहन के लिए पीपल के वृक्ष का वृक्ष का पूजन करना ही करना चाहिए। आप चाहें तो लोहे के बर्तन में ले लें थोड़ा सा जल, चीनी, दूध और घी और इसको पीपल के पेड़ की छाया में आपको चढ़ाना चाहिए। दोस्तों, कुंडली में अगर गुरु ग्रह आपको अशुभ फल दे रहा है तो कुंडली में गुरु ग्रह को अच्छा बनाने के लिए और या फिर आपके गुरु वक्रिय हैं तो भी आप इस उपाय को कर सकते हैं। दूध में थोड़ा सा चीनी और केसर या हल्दी मिलाकर शाम के समय आप शिवलिंग पर चढ़ाएं। हमेशा बताती हूँ, केले के वृक्ष की पूजन करें। आप केले के वृक्ष की तो करें ही करें, नहीं भी करें तो शिवलिंग पर अगर ओम नमः शिवाय का जप करते हुए आप इसको चढ़ाते हैं। देखिए, हल्दी कई जगह शास्त्रों में अपवादित है, इसलिए हल्दी ना चढ़ाएं। केसर मिक्स कर लें आप, वो बेटर होगा ऑप्शन। हल्दी कई जगह चढ़ाने के लिए मनाही की जाती है, इसलिए आप केसर मिला करके दूध में इस पे चढ़ाएं और फिर आप देखेंगे कैसे आपके जीवन से गुरु ग्रह के दोष दूर होते हैं। खासकर जिन लड़के लड़कियों का विवाह नहीं हो रहा उन्हें ये उपाय करना चाहिए। या आपको सक्सेस नहीं मिलती है, कई बार आप दुर्भाग्य आपका पीछा नहीं छोड़ता, लास्ट मोमेंट में पहुंच के आपका काम खराब हो जाते, तो भी आपको इस उपाय को ज़रूर करना चाहिए। आप देखेंगे गुरु अपना अशुभ फल त्याग करके आपको शुभ फल देना शुरू कर देते हैं। दोस्तों, दूध के बहुत सारे उपाय होते हैं, खासकर रविवार की आज भी रात है और रात को सोते समय अगर आप एक गिलास में दूध भरकर अपने सिर के पास रखकर सो जाते हैं, ध्यान रखें दूध रात को गिरे नहीं, इस प्रकार आपको रखना चाहिए। और अगले दिन सुबह उठ करके, यानी सोमवार की सुबह उठ करके आप फ्रेश आदि हो करके इस दूध को आप किसी बबूल, किसी कीकर के पेड़ के नीचे या पीपल के पेड़ के नीचे या बरगद के पेड़ के नीचे डाल देते हैं तो माना जाता है कि इससे आपके ऊपर जो नज़र बाधा है या किसी ने कुछ किया कराया है वो सभी दूध हो, दूर होते हैं। निगेटिविटी आपके आसपास जो भी है, नेगेटिव एनर्जी अगर किसी ने आपके ऊपर डाली है वो दूर हो जाती है और आपके सारे काम बनते चले जाते हैं। साथ ही साथ अचानक धन लाभ, जिसको आकस्मिक धन लाभ हम कहते हैं, उसकी प्राप्ति होती है, बिगड़े हुए काम बनने लगते हैं और पैसा आने लगता है। दोस्तों, अगर बार-बार आपके जीवन में एक्सीडेंट्स होते हैं और किसी के साथ बार-बार दुर्घटना या एक्सीडेंट हो रहा हो तो आपको ये काम मंगलवार के दिन दूध से करना चाहिए। 400 ग्राम दूध ले लें और उसमें चावल ले लें एक मुट्ठी और उसको धोकर आप बहती नदी या झरने में बहाते जाएं। साथ ही साथ ओम हन, हंग हनुमते नमः, ओम हंग हनुमते नमः, ओम मंगल देवताय नमः, इस प्रकार से आप जप करते जाएंगे। लगातार 7 मंगलवार आप इस उपाय को करेंगे तो दुर्घटनाएं होनी बंद हो जाती है और घर में सुख शांति का वास होता है।
जो लोग भी बीमार हैं, ऐसी बीमारी लग चुकी है जो ठीक नहीं हो रही या पकड़ में नहीं आ रही, डॉक्टर्स परेशान हो चुके हैं, ऐसी असाध्य बीमारी के लिए आपको सोमवार के दिन एक उपाय करना चाहिए। रात नौ बजे के बाद आपको शिव मंदिर जाना चाहिए और वहाँ पर कच्चा दूध मिला हुआ जल आपको चढ़ाना चाहिए और वहीं बैठकर फिर रुद्राक्ष की माला से ओम जुंग सह इस मंत्र का जप करें। रोजाना कम से कम 108 बार जप करें। जो अगर बीमार हैं, अगर वो खुद इस जप को कर सकते हैं तो ये बहुत बहुत अच्छा होता है। रुद्राक्ष की माला उनके हाथों में दे दे, वो चाहे तो लेटे लेटे भी ओम जुंग सह इस मंत्र का जप करें तो उनके लिए चमत्कारी सिद्ध हो सकता है। आप देखेंगे धीरे धीरे बीमार व्यक्ति बिल्कुल ठीक होने लगते हैं। कई बार ऐसी बीमारियां होती है जो कई दिनों तक रहती है, जिनसे मुक्ति चाहते परेशान होते हैं। ऐसे में भी इस उपाय को आप सोमवार के दिन करें तो भी अच्छा रहता है। दोस्तों, शिवलिंग पर दूध चढ़ाने से गंभीर बीमारियों से रक्षा होती है, साथ ही साथ आपकी जो भी इच्छा हो, मनोकामना हो, वो इस उपाय को करने से ज़रूर पूर्ण होती है। मनोवांछित फल प्रदान करने वाला उपाय है। और जीवन में अगर बहुत ज़्यादा परेशानियां हैं, दुर्भाग्य आपका पीछा नहीं छोड़ रहा, तो आपके घर के आसपास अगर कोई कुआं हो तो उसमें दो चमची दूध आपको डालना चाहिए। इससे भी माना जाता है सभी चीज़ें ठीक होने लगती, खासकर अमावस्या के दिन अगर आप दो चमची दूध डालते हैं कुएं में तो ये चमत्कारी उपाय माना जाता है। ध्यान रखें इन उपायों को करते वक्त जब आपके जीवन में फेलियर्स हो रहे हैं, डिप्रेशन आ रहा है, लग नहीं रहा है, आपको साधन नहीं दिख रहे, उपाय नहीं दिख रहे, कहाँ कैसे क्या होने वाला है, तो आपको सभी तरह के जो ये गलत तरीके के नेगेटिव काम होते हैं, तांत्रिक अनुष्ठान आदि होते हैं, और रात में जो कर्म होते हैं, जैसे कोई भी बोलती हूँ कि आपको मैं ही बताती हूँ कि आप रात में इस पूजन को कीजिए, रात के जो पूजा पाठ वाले उपाय होते हैं वो आपको नहीं करने चाहिए। जो सुबह की सात्विक पूजा होती है वो ही आपको करनी चाहिए। साथ ही साथ किसी भी प्रकार का नशा आदि नहीं करना चाहिए, व्यसन नहीं करना चाहिए, मांस मदिरा तामसिक भोजन इन सभी चीज़ों से दूर रखना चाहिए। साथ ही साथ भोजन के साथ साथ नकारात्मक विचारों से भी आपको परहेज रखना चाहिए। अगर आप ब्याज का, इंटरेस्ट का बिजनेस करते हैं तो धीरे धीरे खुद को दूर कर लें। जिनका कमज़ोर हो चंद्रमा, उनको ब्याज का बिजनेस कभी भी फलदायी नहीं होता, साथ ही साथ वो पैसा उनको फलता नहीं है, इसलिए सावधानी से करें। तेरस हो, चौदस हो, अमावस्या हो, पूर्णिमा हो, ग्रहण हो, किसी भी तरह की बड़ी रात्रियाँ जो आती है उसमें आपको पवित्रता मेंटेन करनी चाहिए। अपने रिश्तेदारों से, चाहे वो दादी हो, माँ हो, बहन, बेटी, भाई, मौसी जो भी हो, या काका मामा जो भी हो, सभी से आपको संबंध अच्छे बना के रखने चाहिए और रिश्तेदारों में आपस में पवित्रता मेंटेन करके रखनी चाहिए।
दोस्तों, अपने घर को वास्तु के अनुसार बना के रखें और उसके बाद भी अगर वास्तु दोष है आपके घर पे तो आप एक तुलसी का पौधा अपने घर पे ज़रूर लगा करके रखें और जो भी वास्तु उपाय आप करना चाहते हैं वो आप करते रहें। साथ ही साथ अपने घर में साफ सफाई का विशेष रूप से आपको ध्यान रखना चाहिए। झाड़ू का दान भी बहुत शुभ बताया गया है, तो किसी भी सोमवार के दिन आप किसी शिव मंदिर में जा करके सुबह ब्रह्म मुहूर्त में आप एक झाड़ू का दान करें, ये भी आपके लिए बहुत चमत्कारी सिद्ध हो सकता है। मैंने ट्राई किया है आपको चंद्रमा के जो अशुभ फल प्राप्ति होते हैं चंद्रमा ग्रह के, उसको आप दूध से किस प्रकार से हटा सकते हैं, दूध का यूज़ करके आप किस प्रकार से चंद्रमा ग्रह के दोष अपने जीवन से दूर कर सकते हैं, अपने आप के अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ा सकते हैं तो और आपके चारों तरफ जो ऑरा होती है उसको स्ट्रांग बन के आप कहीं किसी भी फील्ड में सफलता प्राप्त कर सकते हैं। तो आप भी कीजिए और अपने फ्रेंड्स, फैमिली, मम्मी पापा, भाई बहन, बच्चे जो लोग भी हैं उन सभी से इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें, क्योंकि हमें नहीं पता कौन सी वीडियो कब किसकी लाइफ बदल दे। Love you all friends, take care. जय माता दी, बम बम भोलेनाथ की। किसी भी तरह के प्रश्न हो प्लीज़ मुझे वीडियो के नीचे लिख के ज़रूर पूछ लें। वीडियो से रिलेटेड प्रश्न होने चाहिए और साथ ही साथ सब्सक्राइब करके रखें ताकि आप और मैं आने वाले वीडियोस के थ्रू कनेक्टेड रहें। और अक्षय तृतीया का कंपटीशन शुरू किया हुआ है, जो लोग भी रोज़ का राशिफल जानना चाहते हैं, साप्ताहिक या मासिक राशिफल सुनना चाहते हैं, जानना चाहते हैं सितारों की क्या स्थिति है, उन, उन सभी के लिए एक स्पेशल चैनल लॉन्च किया गया है बृजनारी, जहां पर आपको एस्ट्रोलॉजी रिलेटेड वीडियोस मिलेंगे, तो आप सभी उसको सब्सक्राइब करके रखें। और अक्षय तृतीया की जो कंपटीशन है, आईफोन एक्स और 50 सिल्वर कॉइन दिए जा रहे हैं, उसमें उसमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। मेरी विश है सभी दस हज़ार जो फर्स्ट कमिंग सब्सक्राइबर्स रहेंगे मैं सबको बांटूं, पर मेरी इतनी क्षमता नहीं है, इसलिए हाथ जोड़कर विनती है आपके लिए लकी ड्रॉ किया जाएगा, जो लकी नंबर होगा उसको ही ये गिफ्ट्स किए जाएंगे। तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके रखें और अपने फ्रेंड्स, फैमिली, मम्मी पापा, भाई बहन सबको इन्वाइट भी करें। Take care friends, love you all. जय माता दी, बम बम भोलेनाथ की।
सरप्राइज सरप्राइज सरप्राइज, इस अक्षय तृतीया होगी बृजनारी परिवार की चांदी ही चांदी। हम देने वाले हैं एक आईफोन एक्स और 100 चांदी के सिक्के, सिर्फ हमारे लेटेस्ट एस्ट्रोलॉजी चैनल बृजनारी के लॉन्च अवसर पर। आप सभी के डिमांड पर Brijnaari Sumi माँ आपको बताएंगी आज का राशिफल, भाग्य परसेंटेज, लकी रंग, लकी नंबर और भी बहुत कुछ। तो अभी के अभी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करें और सब्सक्राइब करें हमारे नए एस्ट्रोलॉजी चैनल बृजनारी को।